एक old man और एक young लड़की ये दोनों बातरू में first जाते है old man एक generalist था और इसके interview ये लड़की लेना चाहती थी पर उसके intention कुछ अलगी थे Hello friends, आज मैं आपको Madden 1987 ये 2011 की एक French movie explain करने वाला हूँ एक kind of hangout movie है तो इसके conversation को आप relax करकर कुछ खाते हुए enjoy कर सकते हो तो बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हम हमारे main character को जिसका नाम है Miguel इसे एक hotel में write करता देख सकते है ये newspaper के लिए write करते है और ये बहुत ही famous writer है आज उसे मिलने के लिए एक लड़की आई जो हमारी और एक main character है इसका नाम है Angela Angela आज Miguel का interview लेना चाहती थी वो भी अच्छे से write करना चाहती है एक अच्छी generalist बनना चाहती है Miguel एंजला को कुछ order विगरा करने के लिए गहता है उसने बहुत पहले एक आत्मे के बारे में article लिखा था उसके बारे में बात कर रहा था गहता है मैंने उसके बारे में article लिखा पर इसके बाद ही उसकी date हो गई थी तो हमने वो publish नहीं किया वो और उसका publisher यह बहुत ही close थे एंजला पुछती है कि office में सबसे तुम close थे मेगिल गहता है एक जगा पर अगर तुम 25 उरस तक काम करो तो सिर्फ एक दूसरे को मारना ही बाकी रहता है मेगिल है बहुती straight forward उसे जो जाई होता है इसके बारे में बोल देता है इस type का character है एंजला ने Coca-Cola order गया था इसकी एक sleep उसने उसे मांग ली मेगिल को doctor ने Coca-Cola, टवबय को इस तरीके की चीज़े खाने के लिए मना किया है पर फिर भी हो मानता रही वो एकी time पर smoking भी करता है Coca-Cola पर पीता है और टोपाय को भी खाता है उसे लगता है कि अगर इस तरीके से उसकी date हो जाए तो इसका blame इस सारी चीज़ों में equally distribute हो जाएगा एंजला ने अपने writing मिगेल को दिखाने के लिए लाई हुई थी जो मिगेल को इतने ज़ादा पसंद नहीं आती वो गहता है तुम्हारा article बहुत ज़ादा long है अगर तुम्हें publish होना है तो यह ज़रा short होना चाहिए एंजला ने मिगेल की writing style भी copy की थी तो गहता है तुम्हारी writing style ज़रा unique होनी चाहिए तुम्हारे words लोगों को pinch करने चाहिए तब ही article perfect बनता है वर्याट कैसे करना है यह कोई भी सिखा नहीं सकता यह अंदर से आना चाहिए यही reason था एंजला ने अपने college में जो weekend के लिए बाहर गया हुआ है तुम्हे call करने से पहले मैंने चावी उससे ले ली थी इसके बाद मैंने मेरा luck try किया मिगेल एंजला को अपने साथ वहाँ लेकर जाना चाहता था उससे कहता है interview लेते बद हमारे बीच कोई भी distraction नहीं आना चाहिए यह वहाँ पर पोचे मिगेल एंजला को tea विगरा देता है यहाँ पर अलग-अलग paintings पड़ी हुई थी तो मिगेल कहता है painting ये art form मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप painting करते हो उसके बाद भी colors को smell कर पाते हो physically इसे enjoy कर पाते हो पर writing का उस तरीके से कुछ भी नहीं है एंजला ने glasses लगाए थे तो उसने वो निकाल लिया उसके बाद उसे kiss कर लेता है इसके बाद मिगेल ने का यह आज कल मुझे kissing में कोई भी interest नहीं है जैसा age वरता गया वैसे interest चला जाता है उसने फिर उसे कपड़े निकालने के लिए खए उसका मानना था कि एंजला उसे कुछ सिखने वाली है तो उसके बदले में उसे भी कुछ मिलना चाहिए वो उसे clearly बोल देता है कि मुझे जो चाहिए कि मैंने तुमे clearly बता दिया है इसे जाए तो तुम और कुछ भी expect नहीं कर सकते इसका मतलब यह नहीं कि तुम talented नहीं हो पर physically में तुम से attracted हो आज कल में किसी भी लड़की को seduce नहीं कर पाता जब यंग था तब की बाद अलग थी अगर आज एंजला के साथ उसका कुछ हुआ तो इसके बारे में वो लिखने वाला है एंजला को ज़रा uncomfortable लगा तो यहां से वो चली जाती है थोड़ी देर में mind change करकर फिर से वो वापस आगी उसने अपने कपडे निकाले मेगल ने अपने friend की color लेकर उसके body पर वो draw करता है इनके बीच में अब तक physically कुछ भी नहीं हुआ इसके बाद एंजला shower लेने के लिए चली जाती है मेगल भी उसके पीछी बीच आया उसने door lock किया वो भी shower लेता है shower लेने के बाद एंजला ने कहा कि अब मुझे यहां से जाना है यह सब वो नहीं कर सकती मेगल को यह बात सुनकर भुरा लगा पर एंजला जब यहां से जा रही थी तो बात्रूम का door ही open नहीं होता यह door खराब था पर मेगल का friend उसे बताना भूल गया था एंजला इसे खोलने का बहुत try करती है मेगल ने भी try किया पर दोनों से खुल नहीं पाता एंजला बात्रूम की छोटी सी खिड़की से help मागने की कोशिश करती है पर मेगल ने उसे का कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत करो अगर हम दोना एक साथ पकड़े गए तो तमाश हो जाएगा वो एक famous writer है तो इस scandal भी बन सकता है मेगल ने कहा कि मेरा friend दो दिन तक वापस नहीं आएगा इतने time में उसकी wife पुलिस को call कर देगी एंजला कहती कि मेरे parents उससे पहली ज़ादा वरीड हो जाएंगे ये इन दोनों के लिए problem थे तो फिर से खिटकी से आवाज लगाने लग जाते है पर इने कोई भी सुन नहीं पा रहा था मेगल कहता है हमारी situation बहुत ही अजीब है एक तो comedy हो सकती है या फिर tragedy एंजला ने का कि अगर हम safely हाँ से निकल गए तो एक comedy होगी अविर मेरे parents को ये पता जल किया तो एक tragedy में convert हो जाएगी मिगल पुछता है कि तुम्हारे father क्या करते है एंजला ने का कि वो military में है उनका नाम उसने उसे बता है तो मिगल उन्हें जानता था एंजला की बड़ी sister को भी हो जानता है उन दोनों में 17 years का difference है मिगल कहता है कि जब वो acting class में थी तो हम दोनों friends हुआ करते थे वो actual में उसे like करता था पर उन दोनों के बीच में कुछ भी नहीं हुआ मिगल बहुत worried था कि उसके wife police को बुला लेगी उसे एक writer के story याद आए writer हमेशा अपनी wife पर cheat करता था एक दिन वो घर पर ही नहीं आया उसकी wife को पता था क्यों किसी और लड़की के साथ है फिर भी उसने police को call कर दिया कहा कि terrorist लोगों ने मेरे husband को kidnap कर लिया है जब वो writer next दिन उठा तो अपने आपको उसने directly news पर पाया यह सब बहुत ही funny बन गया था उसकी wife ने उसे एक lesson टीच करने के लिए इस सब किया था मेगिल कहता है कि तुम्हारी dad और sister में कभी भी बनती नहीं थी वो हमेशा fight करते थे एंजला ने का क्यों अब भी करते है actually एंजला ने अपनी sister से ही मेगिल का number लिया था मेगिल कहता है एक बार मैंने उसे पताया था कि मैं उसे like करता हूँ पर उसने मुझे reject कर दिया था अगर उसे पता चला कि हम दोने किस situation में है तो मैं wonder करता हूँ कि वो करेगी क्या आज कल एंजला की sister ये बड़ी actress बन चुकी है एंजला कहती है कि मेरी sister को लगता है कि तुम बहुत ही overrated writer हो मेगिल को इस सुनकर भुरा लगा पर उसको अपना career बना सकता है एंजला बुछती है लोग क्या कहते है क्या तुमें इससे कुछ भी फरक पड़ता है मेगिल बुछता है क्या अब भी तुम मेरा interview ले रही हो मैं तुमें सब answers दूँगा पर ये interview किस तरीके से end होती है इस पर ही depend करेगा उसे touch करने वाला था पर एंजला उसे दूर जाकर वेटी एंजला कहती है तुमारे novels बहुत ही अजीब तरीके से थे पर फिर भी उन्हें बहुत सारे awards वगिरा मिले है मेगिल कहता है novel लिखते हो लोग बहुत ज़ादा time लेते मैंने इसे professional ही लिखा था हर रोज में कुछ target रखकर इसे complete कर ही डालता था मेगिल एंजला से कहता है कि फिर से try कर कर देखो तुमारी आवाज सुनकर तुमें help करने के लिए कोई भी आदमी आ सकता है सुन्दर लड़की देखे नहीं और हर आदमी उसे help करना चाहता है आवाज देने के बाद भी उसे कोई भी सुन नहीं रहा था मेगिल फिर से एंजला के पास आ गया उसे कहती है मुझे सिर्फ यहाँ से जाना है उसके साथ कुछ भी नहीं करना चाहती आजला फिर से डोर को open करने की कोशिश करती है मेगिल कहता है कि जब अभी यंग होती हो तो लगता है कि इस life में कुछ point है वो अपनी life कुछ अलग तरीकिसे जी लेंगे पर बात में बदा चलता है कि life में बहुत सारी चीज़े pointless थी इसमें कोई भी meaning नहीं था हर एक की कोई ना कोई तो priority होती है मेगिल अंजला से पुछता है कि आज Saturday अगर तुम घर पर होती तो क्या करती क्या अपने friends के साथ बाहर जाती एंजला को इस सब चीज़े पसंद नहीं है वो गहती है कि मैं books read करती मेगिल को जो books पसंद है यही एंजला ने भी पड़ी हुई है पर मेगिल कहता है हम दोनों के views इस पर बहुत ही अलग-अलग होंगे जैसे कि classical music और एक rock band में difference होता है मेगिल ने फिर यही toilet किया वो गहता है प्यार के बारे में लोगों ने बहुत सारी चीज़े लिखिये और बाकी चीज़ों के बारे में कोई भी नहीं लिखता यह लोगों को जादा resonate करती है अपने writing में इन चीज़ों का तुमें ध्यान रगना चाहिए मेगिल अं frustrated हो रहा था वो गहता है हम दोनों ही आए हम दोनों में एक tension है अगर हम कुछ भी नहीं करते है तो tension बढ़ता जाएगा सब कुछ हो जाने के बाद शायद हम एक दूसरे को desire नहीं करेंगे पर फिर भी attraction बहुत ही important है मेगेल भी अब जल्दी से जल्दी यहाँ से निकलना चाहता था उसे बुरा लगता है कि वो सोच क्या रहा था वो एक old man है कोई भी young लड़की उसके साथ intimate नहीं हो सकती वो कहता है कि मेरी wife को में बहुत प्यार करता हो पर फिर भी कभी कभी आपको isolation की जरूरत होती है हम दोने यहाँ पर इस तरीके से एक साथ है अगर हमारे बीच में कुछ भी नहीं हुआ पर फिर भी लोगों को लगेगा यह कुछ ना कुछ तो हुआ है यह उसे एक tragedy की तरह लगता है एंजला फिर उसके पास आगे और यह दोनों intimate हो जाते है इसके बाद एंजला को थोड़ी सी भूक लगी थी इस पर मेगिल कहता है मुवीज में मुझे लोगों को कुछ ना कुछ खाते देखना अच्छा लगता है उसने अभी अभी एक action movie देखी थी जो बहुत ही fast थी पर अचानक से उसमें एक आदमी का खाना खाते होए scene आ गया उसे लगता है कि उस scene में एक piece था एक reality थी वो बताता है यह writing भी इसी तरीके से होती है जिस तरीके से जो भी facts है हमें उस तरीके से बताने चाहिए जितना आप real लिखोगे उतना ही लोगों को अच्छा लगेगा एंजला अपनी writing से world change करना चाहती थी पर मिगेल कहता है वैसा कुछ भी नहीं होता तुम सिर्फ लोगों के लिए अच्छा लिखने का try कर सकती हो बाकि कुछ भी तुमारे हाथ में नहीं मिगेल की view से बहुत सारे negative होते है वो एंजला से हमेशा इस तरीके से बात कर रहा था कि उससे बहुत ही जादा छोटी है वो almost एंजला को डाट रहा है इस तरीके से उससे बात कर रहा था एंजला को इस पर गुसा आ गया वो गयती ही मुझे सब लोग इसी तरीके से ट्रीट करते है तुम सिर्फ बड़े हो तुम्हें experience है इसका मतलब यह नहीं कि तुम सही हो तुम्हें क्या लगता है यहाँ वर मेरा आना यह तुमने चूज किया था मैं भी तुम्हें चूज कर सकती हो शायद मुझे भी कुछ न कुछ डिफरेंट चाहिए था इसलिए मैं यहाँ पर आई एंजला का गुसा शांत होने के बाद मिगेल कहता है कि इसे को आवाज लगा कर देखो पर फिर भी कोई भी सुन नहीं पा रहा था एंजला कहती है कि जब मैं छूटी थी तो इस तरीके से प्रिटेंड करती थी यह मैं एक सिलिब्रेटी हूँ मेरा इंटर्व्यू चल रहा है और आईनी के सामने हमेशा ऐसी देखती रहती थी मिगेल कहता है लोग अपने आपको जैसे है इस तरीके से एक्सेप्ट नहीं कर बाते इसलिए कुछ ना कुछ जादा पावर हूद बनने की कोशिश करते है यह बात एंजला ने भी रियलाइज की थी और इसके बाद उसने मीरर के सामने इस तरीके से प्रिटेंड करना छोड़ दिया सबजेक को चेंज करने के लिए मिगेल गयता है क्या तुम्हें मुवी देखनी है एंजला बुछ थी कि हम कैसे देख सकते है मीगेल ने फिर उसे स्टोरी बताना स्टार्ट किया वो गहता है कि एक फैमिली थी मदर फादर और उनका एक बेटा था एक दिन अचानक से बेटे ने अपने बेट से उठना बंद कर दिया पहले तो बेरेंट्स को लगा था कि शायद इस स्कूल नहीं जाना चाहता तो उसने साइकोलोजिस से उसकी बात करवा है पर फिर भी बेटा मानने नहीं वाला था साइकोलोजिस ने बेरेंट से का कि इस तरीके से आप प्रिटेंड कीजिए कि सब कुछ चीज़े बहुत ही नॉर्मल है बहुत दिन बीटे गए पर फिर भी अपने बेट से उठा ही नहीं फादर और मदर ने फिर डिसाइड किया कि हम इसे लेकर कही वैकिशन पर जाएंगे यह अलग-अलग प्लेशे स्वर घुमे गुमते गुमते एक जगा पर मेला चल रहा था इस मेले में अपने बेटे को बेट बरी लेकर गए वहाँ पर एक लड़की से उसने बात कि वह लड़की भी उसके प्यार में बढ़के उनका बेटा फिर भी बेट से उठा ही नहीं उस लड़की को बहुत बुरा लगा और वह भी फिर बेट में रहने लगके यह बात देखकर सारे विलेज वालों को लगा कि शायद बिमारी कंटेजेस हो सकती है उन्हें यहाँ से बाहर निकाल दिया गया और भी थोड़े दिन बीथ गया एक रात आई जो बहुत ही ब्यूटिफूल थी मदर और फादर एक दुसरे की कमपनी एंज्जॉय कर रहे थे वो दोनों जंगल में गये और एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो गए जब वो वापस आय तो उनका बेटा बेट से उठकर कही चला गया था उन दोनों ने अपने बेटे को ढूणने की बहुत कोशिश की पर उन्हें ओं कहीं भी नहीं मिला एंजला बोशती है क्या इस स्टोरी की इंडिंग साड है मुझे तुमें क्यों सुना रही हो मेगल उसे बता था कि मदर ने अपने बेटे को ढूणने की बहुत कोशिश की थी उसे मिला नहीं पर इस बात से ओं खुश थी उसका बेटा इस तरीके से रह रहा था इस बात से ओं तंग आ चुकी थी उसे जो फिलिंग सा रही थी इस वज़े से उसे गिल्टी लग रहा था स्टोरी की तरह ही हमने आज जो भी किया एक गलत था हमें इसके बारे में गिल्टी तो लगेगा ही पर ये अब हो चुका है इसके बारे में जादा सोचना सही नहीं इसके बाद अगर हम फिर से कभी मिले तो तुम मुझे इग्नोर कर दोगी तुम्हें गिल्टी तो लगेगा पर यही करना सही होगा इसके बाद थोड़ी दिर में मिगेल को किसी का आवाज आया उस आदमी को बुला कर कहता है कि प्लीज मेरे फ्रेंड को कॉल करो मैं यहाँ पर फर्स चुका हूँ थोड़ी दिर में मिगेल का फ्रेंड भी वहाँ पर पहुँझ गया जिस तरीके से मिगेल ने कहा था कि तुम मुझे अंदेखा करकर यहाँ से चली चाओगी उसी तरीके से एंजला यहाँ से चली के जाने से पहले एंजेला ने उसे का कि यह सिर्फ एक incident था इसी तरह के से मैं उसे treat करूँगी मुझे इसके बारे में कोई भी बुरा नहीं लगएगा यह सिर्फ उसके लिए एक experience था इसे के साथ यह movie end हो जाती है अगर हम इस तरह के hangout movies देखें जो इसमें सिर्फ character को और भी जान देना उनके साथ conversation enjoy करना यही सिर्फ एक point होता है तो इसे dive की आज खिया मारी movie थी अगर आप को explanation अच्छा लगा तो please इसे like और comment ज़रूर कर दीजेगा मैं बहुत सारे movies लेकर आता रहता हूँ तो please इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon दान में मन भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नम्यू के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया